इसका जरा फील लेते हैं एक छोटी सी कहानी से कि हमारे पास दो दोस्त हैं, एक दोस्त बहुत अमीर है, एक दोस्त थोड़ा गरीब है, ठीक है, एक दोस्त अमीर है, एक दोस्त थोड़ा गरीब है। अमीर दोस्त मरने वाला है, कहीं कार एक्सीडेंट हुआ है, गिरा है, मरने वाला है। गरीब दोस्त उसके बगल में खड़ा है, तो अमीर दोस्त उसको बताता है, मैंने अपने जीवन की सारी कमाई, सारा खजाना, सारा सोना सब एक जगह गाड़ के रखा हुआ है। अब गरीब दोस्त, दोस्ती अपनी जगह <laughs> पूछ रहा है कहाँ है खजाना, ये तो बताओ मरने से पहले, बोल भाई बोल <laughs> खजाना कहाँ है? तो वो बोलता है खजाना गोवा में <laughs> सेंट सेबेस्टियन गार्डन, <laughs> याद आ गया धमाल मूवी में जैसे था। तो मरने वाला दोस्त बोलता है कि गोवा में एक सेंट सेबेस्टियन गार्डन में एक बड़े से डब्लू <laughs> एक बड़े से डब्लू नुमा पेड़, एक डब्लू नुमा पेड़ है, एक पेड़ है जो डब्लू के शेप का दिख रहा है, एक बड़ा सा डब्लू, उससे पांच मीटर दूर है। पूछा कहां पे है? बोला एक बड़े से डब्लू जो कि पेड़ के शेप में डब्लू है, उससे पांच मीटर दूर है। अब ये गरीब दोस्त पागल खुश हो गया, अच्छा अच्छा अच्छा। तो अब अमीर दोस्त अभी भी मर रहा है, बोल रहा है पर सुनो तो, उसने कहा अरे जाओ <laughs> ऐसे तो नहीं हो तुम लोग, <laughs> दिल ही दिल ऐसे ही हो शायद। <laughs> मजाक की बात है, ठीक है, कहानी का सच में मत लेना, जाके अपने दोस्त को मार दिए, उसके बाद खजाना भी नहीं है। तो अमीर दोस्त ने बोला सुन तो, उसने कहा अरे जाओ अब कोई जरूरत नहीं। वो भागा, कहां भागा? गोवा की तरफ, सेंट सेबेस्टियन गार्डन में। क्या ढूंढने? बड़ा सा डब्लू नुमा पेड़। तो भाई जो गरीब दोस्त था ये पहुंचा <laughs> सेंट सेबेस्टियन गार्डन गोवा में, ये गोवा में पहुंच गया, ठीक है, और गोवा में नाच गाना नहीं कर रहा, खजाना ढूंढने आया है। इसको डब्लू नुमा पेड़ भी दिख गया। अब खजाना कहां है? इससे पांच मीटर दूर। तो ये आए गधे इंसान, है ना, ये नहीं हुआ कि वहां पूछ लेते पांच मीटर किस तरफ। ये आए, इन्होंने कहा पांच मीटर किधर, इससे लेफ्ट में पांच मीटर आए, यहां पे खट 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 खुदाई की, ना निकला खजाना। कोई बात नहीं, पांच मीटर राइट में चलते हैं, यहां पे खुदाई की, यहां पे भी खजाना नहीं निकला। पांच मीटर आगे आए, वहां पे भी खजाना नहीं, पांच मीटर पीछे भी खजाना नहीं। अब तुमको समझ में आ रहा है इसने कितनी बड़ी गलती की, डायरेक्शन ना पूछ के। वेक्टर क्वांटिटीज कितनी इंपॉर्टेंट होती हैं। यहां पे जो पांच मीटर था ये कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं हो पाई, है ना। अब इसको पांच मीटर का एक पूरा सर्किल खोदना पड़ेगा, पांच मीटर का पूरा सर्किल। भाई ये भी पांच मीटर, ये भी पांच मीटर, ये भी पांच मीटर, ये भी पांच मीटर, ये भी, अरे बाप रे इसकी मेहनत बढ़ गई। कोई बात नहीं सर, खजाना है, मेहनत कर लेंगे, पर रुक जाओ, उसने तो बोला है पेड़ से पांच मीटर, अब पांच मीटर पेड़ के नीचे भी तो हो सकता है भाई, जमीन के अंदर पांच मीटर, और जमीन के अंदर पांच मीटर ऐसे हो सकता है तो पांच मीटर से टेढ़े टेढ़े में भी हो सकता है। ये पेड़ है, जमीन से अंदर ऐसे में पांच मीटर, ऐसे में पांच मीटर, ऐसे में, अरे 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 सर गया ये तो, तू तो गरीब रहेगा जीवन भर। पांच मीटर जमीन के अंदर इस तरफ, पांच मीटर जमीन के अंदर इस तरफ।
कहां है खजाना, गया ये। तो एक छोटी सी इंफॉर्मेशन इसने नहीं सुनी, मरते हुए दोस्त से पूछ तो लेता कम से कम कि भाई बता दो किस तरफ, वो बता रहा था ये छोड़ के चले आए। तो यहां पे पांच मीटर कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं हुई। यहां पे होना चाहिए था कि पांच मीटर ईस्ट में चले जाना, पांच मीटर वेस्ट में चले जाना, पांच मीटर थर्टी डिग्री एंगल पे चले जाना, है ना, सीधे से थर्टी डिग्री एंगल पांच मीटर पे आ जाना, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। एक कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं हुई क्योंकि यहां पे क्या लैक कर रहा था, डायरेक्शन। तो जब भी हमें ऐसी कोई क्वांटिटी हो, जैसे यहां पे ये डिस्प्लेसमेंट क्वांटिटी थी, क्या क्वांटिटी थी यहां पे, डिस्प्लेसमेंट क्वांटिटी थी, तो इसके लिए पांच मीटर सफिशिएंट नहीं है। न्यूमेरिकल वैल्यू है, यूनिट है, पर इस फिजिकल क्वांटिटी को एक चीज और चाहिए थी, एंड that was direction. तो जैसा कि हमने पहले चैप्टर में पढ़ा था कि कोई फिजिकल क्वांटिटी डिफाइन करने के लिए सिर्फ दो चीज चाहिए, न्यूमेरिकल और यूनिट, ये बात पूरी तरह से सही नहीं थी। कुछ कुछ फिजिकल क्वांटिटी को डायरेक्शन भी चाहिए होता है। इंपॉर्टेंस समझ रहे हो वेक्टर क्वांटिटीज का।